नमस्कार, आज मैं आपको शम्मी के पोधे के बारे में संपून जानकरी देने जा रही हूँ पांस तत्वों से मिलकर हमारा शरीर बना है और यहें पांस तत्व हैं धर्ती, वायू, अगनी, आकाश और जल्ड इनी में से एक तत्व है धर्ती जिस पर हम रहते हैं इस पर उगने वाली वनस्पती का अपना अलग-अलग फाइदा होता है धर्ती पर उगने वाले पेड पोधे जितने हमारी जिंदगी के लिए जरूरी है उतना ही ग्रय नक्षत्रों के परभाव को कम करने के लिए भी जरूरी है ऐसा ही एक पोधा है शमी का पोधा सबसे पहले इसके लाप और महत्तव के बारे में बात कर लेते हैं शमी के पोधे पर कई देवताओं का वास होता है इससे भगवान शिव प्रसन होते हैं शनी की साड़े सती और बुरे परभावों को दूर कर शनी देव की कृपा का पात्र बनता है साथ ही शिरी गनेश को भी ये बहुत प्रिया है यही वज़ा है कि समस्त यग्यों में शमी के व्रिक्ष की समिधाओं का परियोग अत्यंत शुक माना गया है शमी के काटों का परियोग तंत्र मंत्र बाधा के और नकारत्मक शक्तियों के नाश के लिए होता है तो वहीं शमी के पंचांग यानि फूल, पत्ते, जड़, टहनिया और रस का इस्तेमाल कर शनी सबंदी दोशों से जल्द मुक्ती पाई जा सकती है शमी का पोधा घर के मुख्य द्वार पर लगाने से घर में किसी भी परकार की नकारत्मक उर्जा का परवेश नहीं होता किसी भी काम पर जाने से पहले इसके दर्शन कर प्रणाम करना शुब माना जाता है इससे जिस भी काम के लिए जारे होते हैं उसमें सफलता मिलती है और रोजाना दर्शन करने से दुरगटनाई कम होती है और शरीर स्वस्थ रहता है घर में शमी का पोधा लगाने से पैसों की कमी भी घर में नहीं होती क्योंकि इससे मा लक्षमी भी प्रसन होती है शमी का पोधा घर के वास्तु दोश को दूर करता है और इसमें पापों को खतम करने की शक्ती होती है आयरवेदिक दृष्टी से तो यह अत्यंत गुनकारी ओशदी मानी जाती है कई रोगों में इस पोधे के अंग काम आती है इसे घर में लगाने से घर के सदस्यों में आपसी तालमेल और प्रेम रहता है शमी के पोधे को लेकर यह भी कहा जाता है कि यह पोधा जिस घर में होता है उस घर परिवार के सदस्यों पर आने वाले संकटों का संकेत यह पोधा पहले ही दे देता है पुरानिक मानेताओं में शमी का वरिक्ष बड़ा ही मंगलकारी माना गया है धार्मिक कथाओं में जिकर मिलता है कि भगवान श्री राम ने लंका पर आकरमन करने से पहले और साथ ही लंका पर विजय पाने के बाद भी शमी के पोधे की पूजा की थी इसके इलावा पांडवों ने देश निकाला के अंतिम वर्ष में अपनी हत्यार शम्मी के प्रिक्ष के नीचे छिपाए थे जिसमें अरजुन का गांडीव धनुष भी था कुरुक शेतर में कौर्वों के साथ युद के लिए जाने से पहले भी पांडवों ने शम्मी के प्रिक्ष की पूजा की थी और उससे शक्ती और विजय प्राप्ती की कामना की थी तबी से यह माना जाने लगा है कि जो भी इसकी पूजा करता है उसे शक्ती और विजय प्राप्त होती है विजय दश्मी यानि दशरा के दिन शम्मी की पूजा का विशेश महत्व है नवरात्रों में मा दुर्गा की पूजा भी शम्मी के पत्तों से करने का शास्त्रों में विधान है नवरात्रों में शाम को शम्मी के पोधे का पूजन करने से आरोग्यवे धन की प्राप्ती होती है शम्मी भारत में ज्यादातर पंजाब, कुजरात, राजस्थान, दिल्ली, उत्रपदेश और बिहार में प्राप्त होता है शम्मी का व्रिक्ष 9 से 18 मेटर उंचा, मध्याकार का और हमेशा हरा रहता है इसके व्रिक्ष में काटे होते हैं, इसकी शाखाएं पतली जुकी हुई और भूरे रंकी होती है इसकी चाल भूरे रंकी फटी हुई तथा खुर्दरी होती है शम्मी का वनस्पतिक नाम है प्रो सोपिस सिने रेडिया भारत के अलग-लग राजियों में इसे अलग-लग नामों से जाना जाता है जैसे चोंकर, खेजरी, छीकुर, शम्मी, सतुफला, शिफला, लक्ष्मी, खेजरी, प्लांट, कंडी, जंडी, जंड, सोमी, खोदिरो, बनी, तककीटे, खीजडो, खमडी, पैरंबे, जंबी, शोमी, वम्मी, आदी नामों से जाना जाता है शनी दोशों को दूर करने में शम्मी का पोदा एहम स्थान रगता है इसके केवल घर में होने से ही शनी की साड़े साती और इसके अन्यकू परभावों में कमी हो जाती है पीपल और शम्मी तो ऐसे व्रिक्ष हैं जिन पर शनी का परभाव होता है और जिनकी पूजा से शनी प्रसन होते हैं पीपल का व्रिक्ष बहुत बड़ा होता है साथ ही इसको घर में लगाने की मना ही होती है ऐसे में शमी का पोधा ही घर में लगाकर शनी को प्रसंद किया जा सकता है शमी के पोधे को शनी पोधा भी कहा जाता है अब बात करते हैं कि कब और कैसे लगाएं घर में शमी का पोधा और इसकी पूजा विदी क्या है वैसे तो इसे विजय दश्मी के दिन लगाना सबसे उत्तम माना जाता है विजय दश्मी का शुब दिन तरक्की को दर्शाता है और शमी का पोधा इस दिन लगाने से आपका भागय भी चमकने लगता है अब ये दिन तो साल में एक ही बार आता है तो इसके इलावा आप शनीवार के दिन इसे अपने घर के मुख्या दौार के पास लगा सकते हैं शमी का पोधा आप अपने घर के बाहर इस दिशा में लगाएं कि आप जब भी घर से बाहर जाएं तो यह आपके दाइने हाथ मतलब राइट हैंड साइड की और और जब बाहर से घर के अंदर आएं तो यह आपके बाएं हाथ मतलब लेफ्ट हैंड साइड में हो इसे आप गमले में या फिर सीधे कच्ची जमीन पर भी लगा सकते हैं शनी देव के वास के ही चलते शमी का पोधा किसी भी मोसम में जीवित रह सकता है घर के अंदर शमी का पोधा नहीं लगाना चाहिए अगर आपके घर के बाहर इस परकार की जगे नहीं है तो आप इसे घर की छट पर भी लगा सकते हैं चत पर लगाएं तो इसे उत्तर पूरव दिशा में रखें जहां इसे धूप भी अच्छी तरह से मिल सकें शमी का पोधा जहां लगाएं वो जगें साफ होनी चाहिए नाली का पानी या कूडा कच्रा ना हो वहाँ पर शमी के पेड की पूजा होती है इसलिए वहाँ कोई थूके ना जूता चपल ना रखें ना ही इसके उपर कपड़े सुखाएं शमी का पोधा लगाने के लिए साफ मिट्टी का परियोग करें यानी यह मिट्टी नाली के आसपास की या फिर अन्या किसी गंदे स्थान की ना हो गमले में गोबर खाद या फिर कमपोस्ट ही शमी का पेड लगाएंगे तो आपके घर में कभी पैसे की कमी नहीं होगी उपाय के तोर पर पोधे की जड़ में एक सुपारी और एक रुपय का सिक्का भी दबा दें साथ ही पोधा लगाने के बाद उसमें थोड़ा गंगा जल भी डालें पोधे में रोजाना पानी दें यह मुर्जाना नहीं चाहिए पर इसे ज्यादा पानी की जरूरत नहीं होती पानी थोड़ा सा ही दें लेकिन धूब बहुत चाहिए तो कोशिश करें कि ऐसी जगह रखे जहां काफी अच्छी सनलाइट मिले जोतिश कहता है कि इस पोधे की पतियां जितनी हरी होती है पेड की सेवा करनी चाहिए सुभा रोजाना शनी देव का मंतर ओम शंग शनिष्च्राय नमा या ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनिष्च्राय नमा मंतर बोलते हुए जल चड़ाएं और शाम को घर के मंदिर में दीपक जलाने के बाद रोजाना शंवी के पेड के पास भी सरसों के तेल का दीपक जलाएं अगर आप मिटी के दिये का प्रयोग करते हैं तो शनी देव इससे अधिक प्रसन होते हैं शनी वार को पेड के सबसे निचले भाग में उर्थ की काली दाल और काले तिल चड़ाएं इस दिन गरीबों को इसका दान भी जरूर करें इससे अगर आपके उपर शनी की साड़े साती चल रही है तो इसका दुश परभाव कम होगा वैसे तो शमी की पूजा नीमत रूप से करनी चाहिए लेकिन अगर किसी कारण वश आप रोज पूजा नहीं कर पाते तो शनीवार के दिन शमी के नीचे दीपक जरूर चलाएं शमी की पू शत्रु विनाषिनी अर्जुनस्या धनुर धारी रामस्या प्रिय दर्शिनी करीशय मान यात्राया यथा कालम सुखम मया तत्र निर्विग्न करत्रीत्वम भवश्री राम पुजिता अर्थाथ है शमी आप पापों का एक शय करने वाले और दुश्मनों को प्राजित करन आप अर्जुन का धनुषधारन करने वाले हैं और श्री राम को प्रिया है जिस तरह श्री राम ने आपकी पूजा की मैं भी करता हूं या करती हूं मेरी विजय के रास्ते में आने वाली सभी बाधाओं को दूर कर उसे सुख मैं बना दीजिए भगवान शिवजी और श्री को भी ये पौदा बहुत प्रिया है कहते हैं कि हजार धतूरों से भी ज्यादा एक शम्मी का फूल शुब और पुन्या देने वाला होता है इसलिए भगवान भोलेनात को प्रसंद करने के लिए एक शम्मी का पुश्प चढ़ाएं क्योंकि यह फूल शुब और पु श्री पौदा छोटा और उसमें पुश्प नहीं है तो आप शम्मी के पत्ते भी चढ़ा सकते हैं जल चढ़ाने के बाद शिवजी को चावल बिल पत्र सफेद वस्त्र जनेव और मिठाई के साथ ही शम्मी के पत्ते भी चढ़ाएं शमी के पत्ते चढ़ाते समय ये मंत्र बोलें अमंगला नान च शमनीन शमनीन दुश्कृत स च दोह स्वपरा नाशिनीन धन्यान प्रप धैहन शमीन शुभाम शमी पत्र चढ़ाने के बाद शिवजी की धूब धीप कपूर से आती करें गनेश जी की पूजा में भी इसकी पतियां चढ़ाई जाती हैं इसे घर में धन सुक्की वृदी होती है घर में अशान्ती खतम होती है और मानसिक परेशानियां खतम होती है बुद्धी तेज होती है गनेश जी की पूजा में भी चावल फल फूल सिंधूर के साथ ही शमी के पत्ते चढ़ाना चाहिए गनेश जी को शम्मी पत्र अर्पित करने का मंत्र है त्वात प्रियानी, सूप पुश पानी, कॉम लानी, शुभानी वै शम्मी दलानी हेरंब, रिहान गणनायक शम्मी पत्र अर्पन करने के बाद मोदक और दुर्वा का भोग लगाएं और आर्थी करें एक बात और अगर आपके घर में शम्मी का पोधा नहीं है तो आप कहीं से भी इसके पत्ते लाके इनको सुखा के एक डिबे में रख सकते हैं और भगवान के उपर समय समय पर चड़ा सकते हैं अब मैं आपको शम्मी के पोधे के कुछ उपाएं बताती हूँ जोती शासर के मुताबिक शनी के प्रकोब के चलते कई बार एकसीडेंट्स या फिर सेहत सबंदी परिशानियां भी लगी ही रहती हैं यदि किसी के साथ यह दिखते हूँ तो वैं शम्मी की लकड़ी का परियोग कर सकते हैं इसके लिए किसी भी शनीवार को शम्मी के पोधे से थोड़ी सी लकड़ी तोड़ कर काले धागे में लपेट कर गले या बाजु में धारन कर लें साथ ही मन ही मन शनी देव से जाने अंजाने में हुई अपनी गलतियों के लिए माफी मांगें और उनसे प्रातना करें की अपनी कृपा द्रिष्टी बनाए रखें इसके इलावा शनी के शान्ती के लिए आप शम्मी के लकड़ी पर काले तिल से पूजन हवन भी कर सकते हैं इससे भी शनी देव प्रसन होते हैं अगर आपको किसी तरह का रोग है और वो ठीक नहीं हो रहा है तो शनीवार शाम के समय शम्मी के पोदे के गमले में पत्थर या किसी धातू का छोटा सा शिवलिंग स्थापित करें शिवलिंग पर दूद चढ़ाएं और विधी विधान से पूजा करें इसके बाद माम रित्युम जै मंतर का जाप करें ऐसा करने से घर के किसी भी व्यक्ती को लगा रोग दूर हो जाएगा धनकी तंगी के लिए एक उपाय बताती हूँ सोमवर को शमी के पोधे में एक लाल मोली बांदे इसे रात बर बंदे रहने दे अगले दिन सुबह वै मोली खोल कर एक चांदी के डिबिया या ताबीज में भर कर तिजोरी में रखें कभी धनकी तंगी नहीं होगी इसके इलावा प्रती दिन पूर्व की और मुक करके शमी के पोधे में पानी डालने से वेक्ति के जीवन की सभी बाधाएं दूर होती हैं इस परकार वेक्ति शिक्षा वेपार करियर में तरक्की करता है और सफलता पाता है इश्वर करे आप सब के जीवन की सब परिशानि दूर हो जाएं. धन्यवाद.